अच्छे अच्छे काम किया है और आज भी इनके हमने जब गाओं में देखा तो यह जनता को समझाते हुए हमें मिले हम इसे को जानकार लेंगे पूछना चाहेंगे कि कि कितना ताइम हो गया है को रहा है कि यह मरीश सर्व 26 तारिक को यहां आया है यह बंबई में जोग करता था पिसाख़ा है सैलून की दुकान पर काम करता था वहां से यह त्रेंट से पेढ़ा है त्रेंट में इसको लखनु छोड़ा है इसकि जाष बंबई में भी होई है और इसकी लखनौ में में जोऊ बॉब्स चम बैस सरकार ने के बार्यमाण के चला जांच रिपोर्ट सेंबिल लेने के बाद इनको वहां से चार लड़के थे दो लड़के हमारे गाउं के थे और दो लड़के एक लड़का फरीद नगर का था और एक लड़का वाजितपुर का था चार लड़के थे चारों को वहां से गाड़ी करके और उसको रामुवाला पर्ड़मेंसी स्थिति स्पूल में ही कुरंटाइन किया जाता तो शायद आज गांव को यह दंच घहला नंपरता जी बेशक बेशक सर आपकी बास सही है इसमें स्वास्विभाग की बहुत बड़ी लापरवाई ही है मैं तो स्वास्विभाग को ही कहुँगा कि उन्होंने इस अपनि लापरवाही का ठीकुरा सारे उनकी लापरवाही की वझद से सारा गाव आज करो नगा ओज thankful है और हटानिक लिड़ी का 26 तारिक में आया है 28 तारिक में उसकी रेपोर्ट आई है तब तक वो कितने लोगोंENTS से यहां मिला हो घृफ ऑफ निम आये देखिये ग्राम गोपी वाला के अंदर पि簡र जाकिर पिच्दान जी के मन में कितना दर्द है और वो कितना दर्द महसूस कर रहे हैं और देखिये किस तरह से स्वास्थ विभाग की ही कमी बता रहे हैं उन्हें बहुत दुख है जबात का इस बात का बहुत दुख है कि यहां जो लोगों की जाँच हो रही है ऐसा जो समा देखने के नहीं मिला है गराम गोपी वाला के लिए बड़ा दुरभाग्ये पूर है और देखिए पिर्भान जी एक लंबे समय से समाज के सेवा कर रहे हैं समाज के सेवा करते चले आए हैं और इनके मन के अंदर बहुत ही दुख है पीड़ा है इस चीज की के गाउं में पता नहीं कितने लोगों की कॉर्ण टेंड की जाँच होगी मैं न्यूज लाइफ दिखा रहा हूं आपको सागी रूफ चंकी पांडे समभा आता हूं